मुख्याला इस्तित कोर्ट में फर्जी तरीके से जमानत देने का मामला सामने आया है जहां कोर्ट में एक जमानत दार किसी मुलजिम के जमानत देने जेसे ही पहुचा नया अदिश ने उसे पहचान लिया नया अदिश ने पूरू में भी उसे समझाईश दी थी लेकिन दोबारा जमानत देने के लिए रिन पुस्तिका लगाने पर CGM ने जमानतदार के खिलाफ FIR के निर्दिश दे दिये FIR के बाद पुलिस ने उसे नियाले पेश किया जहां से उसे जेल भेज दिया अभी ओजब जेस मुवेल ने बताया कि माननी पदमा राजोरे तिवारी मुख्य नियाई मजिस्टेट के कोट में आधार कार्ड वब भू अधिकार पुस्तिका के जरिये सकाराम पिता मंगत निवासी ग्राम सिप्टान तहसिल कस्रावत बार बार जमानत देने पहुँच रहा था खास बात यहाँ है कि वह आरोपी को बिना जाने जमानत देता था खरगोन थाने के एक प्रकरण में CGM ने जब आरोपी से जमानत दार से पहचान के संबंद में पूछा तो उसने पहचालने से इंकार कर दिया नियालाई ने इस पर नाराजगी जताते हुए सकाराम के खिलाफ FIR के आदेश दिये थे आज उसे नियालाई पेश किया गया जहां से जेल भीज दिया के लिया आता था इस पर से नियाले सीजिन नियाले जारा कल उसको संग्यान लिया गया और इसके विरूद चारशो बिस दो सो नौ के तहरत अपराद पंजीबत किया गया है यह उस पी का बदलता था इस तरीके सारो फेस के उपर फरजी तरीके से मतलब आदतन जमानत देतार जारता है प्रजी उसके बाद भी आदतन जमानत किसी की नहीं दे होगे उसके बाद भी अधर से बाजनी आ रहा था और वो मुखे तही एक ता जो आरोपी संधिया थी उसको पेचानता भी नहीं था ना संधिया जमानत्दार को पेचानती जो जिसमे आले पर संका और इससे पूछ राज करी और कोड़ पने इसके वरूद अपरात पंजिबत करने के लिए थाना खरबोन को निर्देशित किया गया है डिजियाना न्यूज निवार्ट रिपोर्ट फरबोन पार की पलपल की खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारा चेनल डिजियाना न्यूज निवार्ट को सब्क्राइब जरूर करें